आपका फाइनल परीक्षा काफ़ी करीब आ चुका है और काफ़ी स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम है कि उनका तैयारी अच्छे से नहीं हुआ है, ठीक है। इसी स्थिति को देखते हुए हमारे अनुभवी शिक्षकों के द्वारा एक ऐसा पीडीएफ तैयार किया गया है कि आप अभी से पढ़ करके आप 90 प्लस ला सकते हो। इसका मैं 100% गारंटी देता हूँ, ठीक है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो उसका कुछ चार्जेस है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप एसएमएस करें seven two seven four eight double zero eight nine one पर।
स्वागत है आप सभी का चैनल 4exam Power में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं 12th क्लास हिस्ट्री का यानी इतिहास का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर। और ये जो क्वेश्चन आंसर है ये इंटर बोर्ड एग्जामिनेशन 2023 के लिए, ठीक है, आपके फाइनल एग्जाम के लिए है। और ये जो सब्जेक्ट है ये है हिस्ट्री का, ओके। तो जितने भी स्टूडेंट हैं सभी इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में यहाँ से, आपके फाइनल परीक्षा में यहाँ से आ, कम से कम तो 20 से 25 प्रश्न पक्का पूछे जाएंगे, ठीक है। तो सभी के सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो एकदम रट लीजिएगा, ओके। तो चलिए हम लोग देखते हैं पहला प्रश्न, मुगल नाम व्युत्पन्न हुआ तो मध्य एशिया से, मंगोल से, आ, मोगली नामक पुस्तक से, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मंगोल से, ठीक है। मुगल नाम व्युत्पन्न कहाँ से हुआ? तो मंगोल से हुआ, ओके। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर अगला क्या है, औरंगजेब का देहांत हुआ था। तो कब हुआ था औरंगजेब का देहांत? तो इनका जो देहांत हुआ था वो हुआ था 1707 ईस्वी में, ठीक है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1707 ईस्वी में, ओके। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है, बुलंद दरवाज़ा किस स्थान पर है? तो ऑप्शन ए है आगरा, ऑप्शन बी है फतेहपुर सीकरी, ऑप्शन सी है फतेहनगर और ऑप्शन डी है फिरोजपुर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, फतेहपुर सीकरी में, ठीक है। अगला प्रश्न है, बादशाहनामा किसने लिखा? तो बादशाहनामा किसने लिखा? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, है ना। तो इसका जो सही आंसर है वह है option number C, Abdul Hamid Lahori ने, ठीक है। इसका राइट आंसर है option number C, Abdul Hamid Lahori के द्वारा जो है सो बादशाहनामा लिखा गया, ठीक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर अगला क्या है, दरबार में अभिवादन का तरीका निम्न में से कौन सा था? दरबार में जो है सो अभिवादन का जो तरीका था वो निम्न में से कौन सा था? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, है ना। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, ठीक है। ये जो सभी थे ये क्या थे? तो अभिवादन के तरीके थे, ठीक है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, है ना, यानी ये तीनों थे। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर अगला क्या है, गुलबदन बेगम कौन थी? तो गुलबदन जो बेगम थी वो कौन थी? ऑप्शन ए है नर्तकी थी, ऑप्शन बी है गायिका थी, ऑप्शन सी है लेखिका थी और ऑप्शन डी है नायिका थी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, लेखिका थी, ठीक है, गुलबदन बेगम। अगला प्रश्न है, मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सरकार के नाम से। अगला प्रश्न है, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया? तो संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो जो संथाल विद्रोह का जो नेतृत्व किए थे फ्रेंड्स, वो जो किए थे वो थे ऑप्शन नंबर डी सिद्धू एवं कान्हू। ठीक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, राजमहल की पहाड़ियाँ में मुख्यतः जो लोग रहते थे वे थे, तो वे कौन से लोग थे? यहाँ पे चार ऑप्शन है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर की पहाड़ियाँ और संथाल लोग रहते थे। ठीक है, राजमहल की पहाड़ियाँ में जो लोग रहते थे कौन लोग रहते थे? तो पहाड़ियाँ में संथाल लोग रहते थे। ठीक है, अगला प्रश्न है, पहाड़ियाँ और संथाल लोग रहते थे। ठीक है, राजमहल की पहाड़ियाँ में। अगला प्रश्न है, अठारहवीं शताब्दी में बंगाल में नीलामी में कितने प्रतिशत से अधिक बिक्री फर्जी होती थी, है ना? तो सिक्सटी का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ये पंचानवे प्रतिशत। ओके, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या है, भारत आने वाला प्रथम यूरोपियन कौन थे? भारत आने वाले जो प्रथम यूरोपियन थे वो कौन थे? पुर्तगाली थे, ब्रिटिश थे, डच थे, इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये पुर्तगाली थे। ओके, अगला प्रश्न है, रैयतवाड़ी बंदोबस्त के जनक थे। तो रैयतवाड़ी बंदोबस्त के जनक कौन थे? मार्टिन बर्ड, बुकानन, मुनरो एवं रीड, ऑप्शन डी है फ्रांसीसी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी मुनरो एवं रीड थे। ठीक है, रैयतवाड़ी बंदोबस्त के जनक कौन थे? तो मुनरो एवं रीड। अगला प्रश्न है, किस सरकारी रिपोर्ट से भारतीय कृषि कृषक जनजातियों की स्थिति का पता चलता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी से। ठीक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी से, है ना। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का आरंभ हुआ, तो कब हुआ अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का आरंभ? तो ये जो हुआ था ये हुआ था, इसका जो आ, सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ये दस मई को। ओके, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कब आरंभ हुआ? तो दस मई को आरंभ हुआ था, है ना। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर अगला क्या है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण क्या था? जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो तत्कालिक कारण था वो क्या था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर इसका ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएंगे चर्बी वाले कारतूस। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो तत्कालिक कारण था वो क्या था? तो चर्बी वाले कारतूस। अगला प्रश्न है, धुंधु पंत नाम था। ठीक है, धुंधु पंत नाम था। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ओके, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी नाना साहब का। ठीक है, अगला प्रश्न है, शाहमल कहाँ का रहने वाला था? ठीक है, शाहमल जो था वो कहाँ का रहने वाला था? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, उत्तर प्रदेश के बड़ौत परगना का। ओके, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, सागर में अंग्रेज पुरुष, महिलाओं एवं बच्चों को कितने दिन किले में शरण लेकर रहना पड़ा, है ना? सागर में अंग्रेज पुरुष, महिलाओं एवं बच्चों को कितने दिन तक किले में शरण लेकर रहना पड़ा? 50 दिन तक, 111 दिन तक, 222 दिन तक, 150 दिन तक। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 222 दिनों तक। ओके, अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या है, द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक किसने लिखी है? द ग्रेट नामक जो पुस्तक है वो किसने लिखी है? तो इसका राइट आंसर है option number option number B हो जाएगा अशोक मेहता। ठीक है, द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो अशोक मेहता के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया है। ओके, अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत में किस स्थान पर विद्रोह हुआ था? दक्षिण भारत में किस स्थान पर विद्रोह हुआ था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी जगहों पर। ओके, दक्षिण भारत में किस स्थान पर विद्रोह हुआ था? तो इनमें से सभी जगह पर, यानी ये सभी जगहों पर जो हुआ आ, क्या था? तो विद्रोह हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस महिला ने सतारा, उज्जैन, ग्वालियर आदि में 1838 से अठारह ईस्वी तक अंग्रेजों के विरुद्ध षड्यंत्र रचा? ठीक है, षड्यंत्र किया। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, महारानी बेजाबाई सिंधिया। ओके, इसका राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का बादशाह कौन था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी, बहादुर शाह द्वितीय। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? भारत में जो है सो रेलवे की शुरुआत कब हुई? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अठारह सौ तिरपन ईस्वी में, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लासी में अंग्रेजों तथा बंगाल के नवाब में युद्ध हुआ था, तो कब हुआ था? तो ये जो हुआ था ये हुआ था सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। ठीक है, अगला प्रश्न है, द क्वेश्चन नंबर अगला क्या है फ्रेंड्स, चौल इमारत इस नगर की प्रमुख विशेषता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए है दिल्ली, ऑप्शन बी है बम्बई, ऑप्शन सी है मद्रास और ऑप्शन डी है कलकत्ता।
तो इसका सही आंसर है option number B. Option number B क्या है? तो बम्बई। ओके।
आपका फाइनल परीक्षा काफ़ी करीब आ चुका है और काफ़ी स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम है कि उनका तैयारी अच्छे से नहीं हुआ है, ठीक है। इसी स्थिति को देखते हुए हमारे अनुभवी शिक्षकों के द्वारा एक ऐसा पीडीएफ तैयार किया गया है कि आप अभी से पढ़ करके आप 90 प्लस ला सकते हो। इसका मैं 100% गारंटी देता हूँ, ठीक है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो उसका कुछ चार्जेस है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप एसएमएस करें seven two seven four eight double zero eight nine one पर।